नमस्कार आप सभी को। आज हम एक कमेंट पे बात करने वाले हैं। मैम मुझे लड़का चाहिए तो मुझे कभी ट्राई करना चाहिए, ovulation हो उस दिन, प्लीज़ कुछ हेल्प कीजिए। इसी तरह का एक और कमेंट आया था, मैम मेरे भी दो गर्ल्स है, वो भी सी सेक्शन से, अब मुझे BabyBoy चाहिए। तीसरा कमेंट, मैम क्या ovulation में ट्राई करने पर क्या BabyBoy कंसीव होता है, बताएं प्लीज़ मैम। इन सब कमेंट्स में एक बात कॉमन है कि BabyBoy कैसे कंसीव होता है, क्या BabyBoy कंसीव करने के लिए ovulation का कोई रोल होता है, क्या ovulation का जानकर किसी दिन स्पेसिफिक दिन पे अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो आप BabyBoy कंसीव कर सकते हैं क्या, इस तरह से, या फिर BabyBoy कंसीव करने के लिए कौन से दिन पे रिलेशन बनाने चाहिए, इस तरह के कई सारे सवालों पे आज हम चर्चा करने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं Dr Mrunalini Manoj और आप हमारे साथ जुड़े हैं because health is here. हम हमेशा आपके साथ हेल्थ रिलेटेड videos share करते हैं, जैसे कि female health, male health, menstrual health and couple goals यानी Pregnancy के बारे में। आज हम BabyBoy pregnancy कैसे अचीव करते हैं इस टॉपिक पे चर्चा करेंगे। I am an EMBRYOLOGIST। मैं टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर्स में जो आईवीएफ लैब होती है, जो जहाँ पे एक्चुअली टेस्ट ट्यूब बेबी बनाने का काम होता है, वहाँ पे मैं काम करती हूँ और इस क्षेत्र में मैं पिछले पाँच साल से काम कर रही हूँ। जैसे कि हमारा आज का सवाल है कि BabyBoy कैसे कंसीव होता है, तो उसके पहले हम जान लेते हैं कि एक्चुअली कंसीव कैसे होती है, यानी pregnancy kaise ठहरती है। तो जैसे स्त्री के शरीर में दो अंडाशय होते हैं, उसमें से हर एक महीने में एक अंडाशय से एक अंडा फुल्ली मैच्योर होता है, यानी कि उसकी साइज 18 एम एम से जब ज़्यादा हो जाती है तब वो अंडा फूटता है और उसमें से एक स्त्री बीज बाहर निकलता है। ये स्त्री बीज अंडे से बाहर निकलने से टाइम से अगले 24 घंटे तक जीवित रहता है, हेल्दी रहता है और इस प्रोसेस को हम ovulation प्रोसेस कहते हैं। जैसे मैंने कहा ये 24 घंटे तक जीवित रहता है, हेल्दी रहता है, तो अगर इन 24 घंटों में वहाँ पे शुक्राणुओं की अवेलेबिलिटी हो जाती है, शुक्राणु वहाँ पे पहुंच जाते हैं, तब वहाँ पे स्त्री बीज और पुरुष बीज इन दोनों को एक दूसरे के साथ फलित होकर फर्टिलाइजेशन होता है और वहाँ पे एक बच्चे की निर्मित होती है जिसे एम्ब्रियो डेवलपमेंट भी कहा जाता है। जब ये बच्चा तैयार हो जाता है तो ये बच्चा आगे चल के बच्चेदानी में चिपकता है, जिस प्रोसेस को इम्प्लांटेशन कहा जाता है। और इस इम्प्लांटेशन प्रोसेस जब कंप्लीट हो जाती है तब हम कहते हैं कि आपको Pregnancy रह गई है, आपने कंसीव कर लिया है या फिर आपको बच्चा ठहर गया है। अब बात करते हैं कि BabyBoy कैसे कंसीव करते हैं या फिर BabyBoy कैसे कंसीव होता है। सेम अगर BabyBoy, बेबी गर्ल आप चाहते हैं तो बेबी गर्ल कैसे कंसीव होती है इसके बारे में हम जानते हैं। जैसे स्त्री बीज में एक न्यूक्लियस होता है जिसमें डीएनए होते हैं, क्रोमोसोम्स होते हैं। इन क्रोमोसोम्स में, डीएनए में बच्चे को माँ की तरफ से जो जानकारी दी जानी होती है, कोई जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है सारी, वो सारी जेनेटिक इंफॉर्मेशन इस क्रोमोसोम्स में, इन डीएनए में अवेलेबल होती है।
स्त्री के स्त्री बीज में हमेशा एक्स क्रोमोसोम अवेलेबल होता है। अब अगर शुक्राणुओं की बात करें तो शुक्राणुओं का भी जो सिर पोर्शन होता है, हेड पोर्शन, उसमें भी न्यूक्लियस होता है, उसमें भी क्रोमोसोम्स डीएनए होते हैं और इस डीएनए में, इस क्रोमोसोम्स में बच्चे को पिता की तरफ से जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन मिलनी होती है वो सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे स्टोर की जाती है। शुक्राणु कैसे दिखते हैं, इसके कौन-कौन से पार्ट होते हैं, इसका क्या रोल होता है, इस पे ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो हमने आपके साथ शेयर किया है डिटेल में, तो अगर आप उसको जानना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और यहाँ पे आई बटन पे भी मैं दे दूंगी, अगर आप चाहे तो आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि BabyBoy कैसे कंसीव होता है, तो जैसे मैंने कहा स्त्री बीज में हमेशा एक्स क्रोमोसोम होता है, लेकिन शुक्राणुओं में, कुछ शुक्राणुओं में एक्स क्रोमोसोम होता है और कई शुक्राणुओं में वाई क्रोमोसोम्स होते हैं। अब जब स्त्री बीज के साथ एक्स क्रोमोसोम वाले शुक्राणु फलित होते हैं तो स्त्री बीज का अपना एक्स क्रोमोसोम और इस पुरुष बीज का एक्स क्रोमोसोम इस तरह से एक्स एक्स ये पेयर बनता है। अगर ऐसा पेयर बनता है तो आगे चल के जन्म लेने वाला बच्चा ये लड़की होती है। अगर वाई क्रोमोसोम्स वाले शुक्राणु स्त्री बीज के साथ फलित होते हैं तो स्त्री बीज का अपना एक्स क्रोमोसोम और शुक्राणुओं का वाई क्रोमोसोम इस तरह से एक्स वाई ये पेयर बनता है और ये बच्चा आगे चल के लड़का बनकर पैदा होता है। अब कुछ लोग पूछेंगे तो हम ऐसा क्या करें कि वाई क्रोमोसोम जाके स्त्री बीज के साथ फलित हो और आपको एक्चुअली बच्चा लड़का हो? तो इसका जवाब है, ध्यान से सुनिए कि इस तरह की कोई भी चीज़ हमारे हाथ में नहीं होती है। हम नहीं तय कर सकते कि वाई क्रोमोसोम वाला शुक्राणु ही जाके स्त्री बीज को फलित करे और आपको होने वाला बच्चा लड़का हो। जी हाँ, नेचर ने इसमें कोई भी फर्क नहीं किया है। जैसे मैंने कहा शुक्राणु में एक्स क्रोमोसोम वाले शुक्राणु और वाई क्रोमोसोम वाले शुक्राणु दोनों की मात्रा सेम होती है वीर्य में। इन दोनों तरह के शुक्राणुओं की हर तरह से कैपेसिटी सेम होती है। जैसे कुछ स्त्री बीज को फलित करने की कैपेसिटी सेम होती है, उनका फर्टिलाइजेशन रेट सेम होता है, इनका इम्प्लांटेशन रेट सेम होता है, उनका सर्वाइवल रेट सेम होता है। इस तरह से सारी चीज़ें 50-50% होने की वजह से नेचर ने इसमें कोई भी भेदभाव नहीं किया है। तो जैसे लड़का होगा या लड़की होगी इसके भी चांसेस बराबर यानी 50-50% होते हैं। 49%, 51% इस तरह का एक टके का भी भेदभाव नेचर ने नहीं किया है। अब बात आती है, कुछ लोग कहते हैं कि ovulation को जानकर अगर आप Pregnancy प्लान करते हैं, दिन तय करते हैं, तो आपको लड़का हो सकता है या लड़की हो सकती है। तो इसका जब इसके बारे में हम बात करते हैं तो इसका भी जवाब है नहीं, एब्सोल्युटली not. <laughs> जी हाँ, ovulation को जानकर आप सिर्फ Pregnancy प्लान कर सकते हैं। जी हाँ, आप नेचुरली Pregnancy अचीव करने के लिए ज़्यादा, अम, अ, उसको आपको इम्पोर्टेंस होगा कि जैसे ovulation आपको मालूम है, आपने रिलेशन बना लिए, फर्टाइल विंडो को जान लिया और आपने रिलेशन बना लिए, तो इजीली आपको नेचुरल वे से Pregnancy अचीव हो सकती है, चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन आप Pregnancy उस तरह से प्लान करेंगे तो लड़का होगा या लड़की होगी, इस तरह से आप नहीं जान सकते या प्लान नहीं कर सकते हैं। ये एक मिथ है, गलत धारणा है और इस चीज़ को हमारे समाज में बहुत दिनों से चलता आ रहा है। लोगों की इन भावनाओं को जानकर उसका फायदा उठाकर कई सारे लोग इस चीज़ को एनकैश करते हैं। जी हाँ, अगर कोई डॉक्टर या वैद्य आपको कहता है कि हम इस तरह से कोई दवाई देते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी, तो जान लीजिए कि वो आपको ठग रहा है। जी हाँ, देखिए इस तरह से बिजनेस कैसे चलता है कि जब आ, कोई दस तरह दस पेरेंट्स है या फिर दस कपल है जिसको ये डॉक्टर दवाई दे रहा है, सबको लड़का होने के लिए दवाई दी है, उसमें से नेचर के रूल के हिसाब से ही चार या पाँच या छः लोगों को लड़का हो जाता है। पहले बात करते हैं जिनको लड़की हो जाती है उन्हें क्या कहा जाता है। जिनको लड़की हो जाती है तो हम कहते हैं कि ये तो भगवान का प्रसाद है, या फिर उन्हें कहा जाता है आपने मेडिसिन लेने में कोई गलती कर दी होगी, या फिर सारा ब्लेम माँ पे डाल दिया जाता है कि माँ ने कुछ उल्टा सुल्टा खा लिया होगा, उस वजह से ये लड़की हो गई, लड़का नहीं हुआ, उन उन पेशेंट्स को छोड़ दिया जाता है। उनका पूरा फोकस होता है जिनको लड़का हुआ है। जी हाँ, जिनको लड़का हो जाता है वो एक्चुअली नेचर के रूल के हिसाब से उनको लड़का हुआ है, यहाँ पे डॉक्टर का कोई रोल नहीं होता है, लेकिन डॉक्टर पूरा क्रेडिट ले लेता है, उसी के साथ साथ उसको अच्छे खासे पैसे भी मिल जाते हैं और यही लोग उसकी फ्री में माउथ पब्लिसिटी कर देते हैं कि अगर किसी को लड़का चाहिए तो इस डॉक्टर के पास जाओ, ये अच्छे रिजल्ट्स देते हैं। तो इस तरह से ये सारा बिजनेस चलता है जो कि पूरा फ्रॉड बेसिस पे होता है। अगर आप किस तरह के किसी भोंदू वैद्य से जुड़े हुए हैं तो बचिए, इस तरह का कोई भी एश्योरेंस आपको नहीं दे सकता है। मेरी गुजारिश है सारी माताओं से, सारी पिताओं से, मेरे सारे व्यूवर्स से कि आप इस तरह से ना सोचे और इस तरह से किसी भी ठगों से आपका पाला ना पड़े और ऐसे ठगों से आप बचे रहे। और सबसे सिंपल बात, लड़का लड़की में फ़र्क ना करे, दोनों ही आपके ही बच्चे हैं, बच्चों से प्यार करें। मैं हमेशा कहती हूँ Pregnancy is blessing, तो उस ब्लेसिंग का सम्मान करें, फिर चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। I hope आपको आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि जब भी हम हमारा नया इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करेंगे उसका सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप हमारा कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और हमेशा हमारे साथ जुड़े रहिए, because health is here. नमस्कार।